ट्रस्ट है और टेक्नोलोजी ड्रिवन एप्रोच है उतनी पहले कभी नहीं थी। आजादे के बाद पहली बार हमारे डिफेंस सेक्टर में इतने बड़े रिफॉर्म्स हो रहे हैं। अटकाने लटकाने वाली नीतियों की जगह सिंगल विंडो सिस्टिम की व्यवस्ता की गई है। इससे हमारे इंडुस्ट्री का confidence बड़ा है। हमारी अपनी भारत की कमपनियों ने डिफेंस इंडुस्ट्री में भी अपने लिए संभावनाय तलाशना शुरू किया है। और अब प्रावेट सेक्टर और सरकार साथ मिलकर राष्ट्र रक्षा के मिशन में आगे बढ़ रहे हैं। यूपी और तमिल नाडु के डिफेंस कोरिडोर्स का उधारन हमारे सामने हैं। इतने कम समय में बड़ी बड़ी कमपनियों ने मेक इन इंडिया में अपनी रूची दिखाई है। इससे देश में युवाओं के लिए नए आउसर भी तैयार हो रहे हैं। और सप्लाई चेन के रूप में कई MSME इसके लिए नई संभावनाय बन रही है। देश में जो नितिकत परिवर्तन किया है उसका परणाम है कि पिछले पांच सालों में हमारा डिफेंस एक्सपोर्ट सवा तिन सो प्रतिसत से भी ज़्यादा बढ़ा है। साथियों कुछ समय पहले ही रक्षा मंत्राले ने ऐसे सो से ज़्यादा सामरिक उपकरोनों के लिस्ट जारी की थी जिने अब बहार से आयात नहीं किया जाएगा। इन नई कंपनियों के लिए भी देश ने अभी से ही 65,000 करोड रुपिये के ओर्डर्स प्लेश किये हैं। यह हमारी डिफेंस इंडुस्ट्री में देश के विश्वास को दिखाता है। बढ़ता हुआ विश्वास नजर आ रहा है। एक कंपनी एमिनेशन और एक्प्लोजीव की जरुतों को पुरा करेगी। तो दूसरी कंपनी आर्मी वेहिकल्स मेनिफेक्टर करेगी। इसी तरह एडवांस वेपन्स और एक्पिप्मेंट हो। टूप्स कंफर्ट आइटम हो। अप्टिकल इलेक्ट्रोनिक्स हो। या पराशूट। हमारा लक्ष है कि भारत की एक-एक कंपनी न केवल इन छेत्रों में एक्स्पोर्टाइज हासिल करें बलकि एक ग्लोबल ब्रांड भी बनें। कंपुटिटिव कॉस्ट हमारी ताकत है। क्वालिटी और रिलाइबिलिटी हमारी पहचान होनी चाहिए। साथियों मुझे विश्वास है कि इस नई व्यवस्था से हमारे हाँ ओडिनन्स फेक्टरी जो टेलेंट है जो कुछ नया करना चाहते हैं उन्हें अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए पूरी स्वतंत्रता मिलेगी। जब इस प्रकार के एक्सपर्टीज को इनोवेशन का आउसर मिलता है, कुछ कर दिखाने का आउसर मिलता है, तो वो कमार करके दिखाते हैं। आप अपने एक्सपर्टीज से जो प्रोडक्ट बनाकर दिखाएंगे, वो भारत के डिफेंस सेक्टर की शंता तो बढ़ाएंगे ही, आजादे के बाद जो एक गैप आ गया था, उसे भी दूर करेंगे। साथ्यों, 21 सदी में कोई देश हो या कोई कंपनी, उसकी ग्रोथ और ब्रांड वेल्यू, उसके रिसर्च और इनोवेशन से तै होती है। सौप्टर से लेकर स्पेस सेक्टर तक भारत की ग्रोथ, भारत की नई पहचान इसका सबसे बड़ा उधार्न है। इसलिए मेरा सभी साथ कंपनियों से भी विशेश आगर हैं कि रिसर्च और इनोवेशन आपके वर्क कल्चर का हिस्सा होना चाहिए। उसको प्राथ्विक्ता मिलनी चाहिए। आपको केवल दुनिया की बड़ी कंपनियों की बराबरी ही नहीं करनी हैं। बल्कि फ्यूचर टेक्नलोजी में लीड भी लेनी है। इसलिए ये जरूरी है कि आप नया सोचे। रिसर्च औरियेंटेड युवाओं को जादा से जादा मोका दे। उन्हें सोचने की पुरी छूड दे। मैं देश के स्टार्ट अप से भी कहूँगा इन साथ कंपनियों के जरिये आज देश ने जो नई शुरुवात की हैं आप भी इसका हैसा बनी है। आपकी रिसर्च आपके प्रोडक्स कैसे इन कंपनियों के साथ मिलकर एक दूसरे की शमताओं से लाभानवित हो सकते हैं इस और आपको सोच रा चाहिए। साथियों सरकार ने सभी कंपनियों को एक बहतर प्रोडक्शन एंवार्मेंट देने के साथ साथ पूरी फंक्शनल अटोनोमी भी दी हैं। इसके साथ ही ये भी सुनिशित किया गया है इन फैक्टरीज के कर्मुचारियों के हीत पूरी तरस से सुरक्षित रहें। मुझे पूरा भरोसा है कि देश को आपकी एक्सपरटाइज का बहुत लाव होगा और हम सब मिलकर आत्म निर्भर भारत के अपने संकल को पूरा करेंगे। इसी भावना के साथ फिर एक बार आप सब को विज़ादस्पी की बहुत बहुत शुब कामना हैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।